तो गाईज, कैसे हैं आप लोग हमें सही तरह आप अच्छे होंगे दोस्तो आज करें वीडियो काफी जादा इंट्रस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हमारे पास है फायर बोल्ट की तरब से एक और नूली लॉंच स्मार्ट बोच जिसका नाम है दोस्तो फायर बोल्ट कोलाइड बैसे तो दोस्तो बहुत सारी बोच इस चैनल पर मैं रिवीव कर शुका हूँ लेकिन दोस्तो ये कुछ बोच दूसरे से डिफ्रेंट है और दोस्तो इसे मैंने अमेजान से पर्चेस कर लिया था तीन हजार उपाय में और दोस्तो पिछले कुछ दिरों से टेस्ट भी कर रहा हूँ बोक्स को अनबोक्स करूँगा सारे फीटर आपको अच्छे से एक्स्प्रेंट करूँगा अगर आप इस बोच को लेने की सोच रहा हूँ और दोस्तो यहां पर इनोंने मैंसन कर दिया अल्टरा लो पावर कंजूप्शन और दोस्तो स्क्रीन साइज भी इनोंने मैंसन कर दिया 1.32 रेटिना लेबल एच्टरी डिस्प्रेस में आपको मिल चाहेगा और दोस्तो इस साइड इसके कुछ की हाइलाइट दे रखे और दोस्तो बैक साइड में भी इनोंने कुछ की हाइलाइट दे रखे सारे वीडियो में कवर करूँगा वाक्स कॉंटेंट में इनोंने एक लंबा चोड़ा सा यूजर मैनुल दे रखा है अब बात कर लेते हैं अपने smart watch के बारे में सबसे पहले दोस्तों इसकी build और design की बात करें तो दोस्तों design मुझे खासा पसंद आया है और दोस्तों build quality की बात करें तो dial इन्होंने fully metal से बनाया इसमें जो crown button दे रखा है वो इन्होंने plastic से बनाया है और दोस्तों इसमें आपको functional crown button देखने को मिलता है तो दोस्तों इहां से आप अपने watch basis बगरा change कर पाएंगे और दोस्तों back side में इन्होंने polycarbonate का use किया सारे sensor charging pins इस side आपको speaker grill देखने को मिल जाएगा और दोस्तों इहां पे इन्होंने microphone लगाया है लेकिन दोस्तों इसमें आपको replaceable strap देखने को मिलते हैं तो दोस्तों कोई भी silicon के strap से आप इसे replace भी कर पाएंगे डिस्पले की बात करूं तो दोस्तों डिस्पले आपको 1.32 inches LCD डिस्पले देखने को मिलता है 360 by 360 pixel resolution के साथ तो दोस्तों इसके display में आपको colors बगरा काफी अच्छे से दिखाई देंगे और दोस्तों जो display की sharpness है वो भी मुझे काफी ठीक लगे है साथी साथ आपको 500 nits peak brightness भी मिल जाता है तो दोस्तों outdoor में अगर आप इसे use कर गोई तो दोस्तों वहाँ पर आपको बिल्कुल भी side लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी watch का जो dial है वो square है लेकिन दोस्तों इसका जो display है वो बिल्कुल circular देखने को मिलता है और दोस्तों ये वाला watch face मैंने इसलिए लगाए जिससे आपको इसके bezels बगरा अच्छे से समझ में आ जाएंगे connectivity की बात करें तो glory fit app से आप इसे connect कर पाएंगे जो आपको app store और play store पे आसानी से मिल जाएगा already दोस्तों इसे मैंने download कर लिया और अपनी watch को connect भी कर लिया है app की UI मैं आपको दिखा दीता हूँ app की UI कुछ इस तरह किसे मिल जाएगे सबसे पहले आपको health overview देखने को मिलता है यहाप आपको sports record देखने को मिल जाएगा और दोस्तों device में जाएग तो दोस्तों आपकी watch का model number देख जाएगा और दोस्तों battery status बगरा भी check out कर पाएगे यहाप आपको सारे notification बगरा देखने को मिलते हैं यहाप आपको profile देखने को मिल जाएगे तो दोस्तों app मुझे काफी जादा useful लगा है watch को जो मैंने connect कर रहे अपने device में अब इसकी UI और feature को भी check out कर लेते हैं दोस्तों UI मुझे काफी जादा smooth लगा है यहाप आपको कोई भी problem नहीं आएगी अगर आप crown button को rotate कर रहे हो तो दोस्तों यहाँ से इसके कुछ default watch faces आप change कर पाएगे और दोस्तों एप में भी जाके आप इसके कुछ default watch faces change कर पाएगे यहाप आपको पूरी library देखने को मिल जाएगे अगर आप my dial में जाएगे तो दोस्तों यहाँ से आप अपनी picture भी लगा पाएगे right to left शब करें तो दोस्तों यहाँ आपको sort card cards देखने को मिल जाएगे सबसे पहले मिलता है दोस्तों steps count, calorie count और दोस्तों यहाँ पर क्लो मीटर भी दिख जाएगा एक बार और swap करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको heart rate monitor देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको blood pressure monitor देखने को मिलता है SPO2 monitor देखने को लेगा sleep monitor देखने को मिलता है music control तो दोस्तों आप अपने song को next, previous play pause कर पाएगे और दोस्तों volume को कम जादा भी कर पाएगे यहाँ पर आपको मिल जाता है voice assistant और दोस्तों better अप्डेड ले पाएगे यहाँ पर आपको games बगरा देखने को मिल जाएगे सबसे पहले दोस्तों बैटरी स्टेटस बगरा चेक आउट कर पाएगे यहाँ पर आपको dnd देखने को मिलता है torch मिल जाएगा और दोस्तों यहाँ पर आपको dial up pad call lock, contact sign करने का feature मिल जाता है और दोस्तो phone audio को switch वगरा यहां से आप कर पाएंगे और दोस्तो keypad काफी अच्छे से बढ़ कर रहा है यहांप आपको कोई भी problem नहीं आती है इस दरब से आप brightness adjust कर पाएंगे और दोस्तो यहांप आपको setting वगरा देखने को मिलता है menu में सबसे पहला आपको मिलता है training अगर आप training मिल जाएंगे तो दोस्तो यहांप आपको सारी sports mode देखने को मिल जाएंगे लगबग 70 sports mode यहांप आपको मिल जाएंगे जो daily use में आप use करते हैं वो यहांप आपको सारी मिल जाएंगे जैदर अपडेट ले पाएंगे, music control देखने को मिलता है, notification section, तो यहाँ पर आपको alarm clock देखने को मिलेगा, stress monitor और दुस्तो mood को भी check out कर पाएंगे, यहाँ से आपको breathe rate भी मिल जाएगा, और दुस्तो breathe का भी option दे रखा है, games, AI voice assistant और दुस्तो function, अगर आप function मिल जा रहे तो द change कर पाएंगे, यहाँ से दुस्तो brightness adjust कर पाएंगे, और दुस्तो screen time को कम जादा भी कर पाएंगे, अगर आप sound में जा रहे तो दुस्तो यहाँ से आप अपने phone audio को on off कर पाएंगे, और दुस्तो ring tune को भी on off कर पाएंगे, यहाँ पर आपको info देखने को मिलता है, power off कर अब लग नहीं आएगी, और दुस्तो price के हिसाब से देखा जाएंगे, तो दुस्तो feature भी मुझे काफी तगड़े लगे हैं, अल्मोस्ट सभी feature इस watch में आपको मिल जाएंगे, बैटरी वेकप के बारें बात करें तो दुस्तो इसे मैंने 3-4 दिन तक use भी किया, और दुस् तो वहाँ पे आपको 5-6 दिन का बैटरी वेकप ये watch आपको अच्छे से दे देगी, ये watch आपको IP68 rated मिल रही है, तो दुस्तो फुली बहसे बल है, इसे पनके आप hand wash करो, बरक आउट के दौरान अगर आपको sweating बगरा होती है, तब भी आप इसे use कर पाऊगे, और दुस्त करते टाइम, अगर आप इसे use करना चारा है, तो दुस्तो वहाँ पे आपको 15 मिनट से जादा use नहीं करना है, रही बाद इसके sensor के accuracy के, तो दुस्तो इन सब watch के sensor पे आप trust न करो तो जादा अच्छा है, क्योंकि इन सब watch के sensor होते हैं, वो कोई certified sensor नहीं होते हैं, सिर्फ आइडिया लेने के लिए use करो, अगर आपको कोई medical emergency आती है, तो आपको कोई medical equipment यूज करना है, तब भी दुस्तो मैं अपने professional oximeter के साथ इसके sensor की reading आपको compare करके दिखा देता हूँ, जिससे आपको idea लग जाएगा इसके sensor किस तरीके से बर्क कर रहे है, आटरेट की reading को check out क दिखा रहा है, अभी मेरे blood में oxygen है, दोस्तो professional oximeter में 99 दिख रहा है, hard surface पर रखे इसके sensor को check out किया, तो दोस्तो यहाँ पर कोई भी response इसने नहीं दिया है, तो दोस्तो इसमें bear to detect वाला feature काफी अच्छे से बर्क कर रहा है, तो watch का in hand look कुछ तरीके का आने वाला, frame इसका fully metal अगर आप इसे sleep tracking के लिए use करोगे, तो कर पाऊगे, आपको कोई भी irritation बगरा मैसूस नहीं होगा, और दोस्तो इसमें जो bake up and rise वाला feature है, वो भी काफी ठीक से बर कर रहा है, बहुत जल्दी से आपका display bake हो जाता है, call आने पर कुछ तरीके का notification आपको दिखाई देगा, जह बात करूं तो दोस्तों, इसे मैं outdoor, indoor calling के लिए use कर रहा था, इसके microphone, speaker काफी अच्छे से बर्क कर रहे हैं, calling में आपको कोई भी problem नहीं आएगी, मैं आपको एक real time test करके भी दिखा दीता हूं, calling का, जिससे आपको idea लग जाएगा, इसके microphone और speaker किस तरीके से बर्क कर रहे है हलो, हाँ सिदार्थ, हाँ बाई, क्या हाल चाल, बड़िया बाई बड़िया, अच्छा थोड़ा यार help चाहिए तेरी, मैंने एक watch purchase किया, ठीक है, fireball collide, उसी से calling कर रहा हूं, तो ये बता, आवाज तेरे पास मेरी किस तरीके से आ रही है, आवाज तो काफी जाद अच्लिय अच्छा, जो मैं बोल रहा हूं, वो तुझी clearly सुनाई दे रहा है, ऐसा तो नहीं लग रहा है, कहीं दूर से बात कर रहा हूं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, आवाज खाफी जाद तेरे रहा है, चाल, ठीक है, थैंक्यू, दोस्तों, इसे मैंने 3,000 रुपए में Amazon से first sale में purchase कर लिया था, अभी इसका price लगए 4,000 रुपए हो चुका है, तो दूस्तों, बात आती है, कि 4,000 रुपए में इसे आपको लेना चाहिए, या नहीं लेना चाहिए, आल्मॉस्ट सभी feature मैंने आपको अच्छे से बता दिये, तो decision आप खुछ से भी ले सकते हो, क्या आपको मेरा opinion चाहिए, तो दूस्तों, different look के साथ कोई smart watch अगर आप चा रहे हैं, लेना तो दूस्तों, इसे आप जरूर consider कर सकते हैं, लेना चाहिए, तो दूस्तों, मैंने description में link दे रखा है, वहाँ से जाके आप आसानी से purchase कर सकते हैं, तो दूस्तों, यही ता Firebird Collide smart watch का unboxing review, अग से पहले आपको मिल सकें, तो दूस्तों, मिलते हैं, अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, जैहिंद,